हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल देखिए आज हम इस प्रकार का एक और नई डिजाइन का सुन्दर सा पायदान आपके लिए लेकर आये हैं देखिए दो रंगों की साड़ी में यह हमारा पायदान बना हुआ है आप चाहें इसे तो जैसे आपने डोलमेट जो भी बनाए होंगे उसमें से कुछ टुकड़े बच गए होंगे आपके तो आप इसे मल्टी कलर का भी बना सकते हैं और चाहें तो मेरी तरह से इसी तरह से दो रंगों का भी बना सकते हैं जैसे आप चाहें वैसे इसे बना सकते हैं दोस्तों यह सही आकाल में बनकर हमारा तैयार हुआ है तो यह मैंने 35 फंदों का बनाया है तो यह बिल्कुल 35 फंदों का ही इसे इसी तरह से बना सकते हैं कोई दिकत नहीं है बिल्कुल इसी तरह स बनाना है हमको 35 फंदे हम जरूर डालेंगे इसमें लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे इस साइड से ये देखिए हमारे हर बार 3-3 फंदे छूटे हैं 35 फंदे डालने के बाद भी तो ऐसा क्यूं है वो भी हम आपको वीडियो में ही बताएंगे क्योंके अगर 33 फंदे में तो चलिए आप हम इसे बनाते हैं तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे चलिए अब इसे हम बनाते हैं तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले देखिए हम इसमें 8 नंबर की जो सलाई है वो यूज में ले रहे हैं ये देखिए 8 नंबर की सलाई अगर आपके पास 8 नंबर की सलाई नहीं है तो आप 9 नंबर की या पिर 6 नंबर की 7 नंबर की सलाई उसमें ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें अब हम डालते हैं इसमें फंदे तो वो मैंने जो आपको पायदान बताया वो था हमारा 35 फंदों का लेकिन मैं इसमें आपको कम फंदे में ये बता देती हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से अगर आप कम फंदे का बनाना चाते हैं तो किस तरह से बनाएंगे और जादा फंदों का बनाना चाते हैं किस तरह से बनाएंगे मैं आपको पूरी वीडियो में सब कुछ बता दूंगी लेकिन आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा तो ये देखिए एक फंदा मैंने ये इस तरह से डाल लिया है ये नोट लगा का अब हम क्या करें और फंदे डालेंगे तो देखिए इस तरह से फिंगर में कपड़े को लपेट के ये देखिए दो फंदे हो गए फिर से देखिए तीन ये चार पांच छे साथ आठ नो दस ज्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला 17, 18, 19, 20, 21, 22 देखिए कितने भी फंदे डाल सकते हैं मैंने 22 फंदे डाले हैं मैंने 22 डाले हैं तो इसको ये मतलब नहीं है कि आप भी मेरी तरह जोडे में ही फंदे डाले हैं कोई दिक्कत नहीं है आप जितना बड़ा बनाना चाहें उसे साफ से कितने भी फंदे डाल सकत अब देखिए यहां से हम इसे बनाना शुरू करते हैं, तो यह देखिए, यहां से हम शुरू करेंगे, पहली सलाई हम अपनी बनाएंगे, बहुती आसान और सुन्दर सी हमारी डिजाइन है, जिन्होंने कभी भी पायदा नहीं बनाया होगा, वो भी इसे आसानी से बना लें क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ तीन-तीन फंदे हमें छोड़ने हैं, और इस डिजाइन में कुछ नहीं करना है, बहुती सरल डिजाइन है हमारा ही, यह इस तरह से हमें बनाना है बिलकुल, यह देखिए, सारे फंदे ऐसे ही लेंगे हम, और देखिए हैं, एंड में आगए, एक, दो और तीन, तीन-तीन फंदों को इसी तरह से छोड़ देंगे, कपड़े को दूसरी तरह करेंगे, और बनाएंगे, तीन फंदे मैंने छोड़ दिये हैं, शुरूगात में ही, और देखिए, यहां एंड में आ गई है, जो लाश्ट वाला फंदा है, इसको मैं बिना खुने उतार देती हूं, यह देखिए, और इस साइड से आकर इसे बनाएंगे, फिर से देखिए, एक, दो, तीन, तीन फंदों को फिर छोड़ेंगे, और कपड़े को दूसरी तरफ करेंगे, आप है करेंगे, पिर एंड देखिए, और को लाश्ट प्경ल, आ करेंगे, एक, बाहा है को देखिए, पो फिर देखिए, एक देखिए, लाश्ट प्ला गवमतुन को देखिए, और एंड वाले फंदे को फिर से बिना बनाए उतार देंगे यह देखे और दूसरी साइड से बना लेंगे तीन फंदे फिर छोड़ देंगे हर बार हम तीन तीन फंदों को छोड़ रहे हैं प्राएमा हम प्राएमा वोड़ देंगी वाले देखे बार ये ताहर से एक दो तीन तीन फंदों को फिर छोड़ देंगे किनारी में हमारी इस तरह की फिनिशिंग आती है इसलिए मैं ऐसा करती हूं तो आप भी इसलिए इसी तरह से बनाएं जिससे हमारी जो किनारी यह फिनिशिंग के साथ बने एक दो तीन तीन फंदों को फिर छोड़ दें अब देखिए आलगे हमें क्या करना ए मेरे यहां पर मैंने तीन तीन करके तीन तीन दुनीच्च एए तीन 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 चोख़वाराइ ती पांच 15 फंद सेए 15 फंदे डाले थे उसमें से 15 फंदों को मैंने छोड़ दिया है अब दिखिए कितने फंदे मेरे बचे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, और साथ साथ फंदे मेरे बचे हैं तो आप जितने भी फंदे का बना रहे हैं बिल्कुल इसी तरह से आपको बनाना है तीन-तीन करके फंदों को छोड़ते रहना है जब आपके यहाँ पर या तो मेरी तरह साथ फंदे बच जाएं या फिर आठ भी हो सकते हैं, नौ भी हो सकते हैं तो या तो साथ, आठ या नौ इस तरह से फंदे बच जाएं वहाँ तक आपको दीरे-दीरे करके फंदों को छोड़ना है जैसे मेरे 7 फंदे बचे हैं ये आपके 8 भी बच सकते हैं और 9 भी बच सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें और वहां तक ही आपको 3-3 करके फंदों को छोड़ना है अगर आप ये 50 ये 60 फंदे का बना रहे हैं तो ये 9 की जगा 10 फंदे भी हो सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें इसी तरह से आपको इसे बनाना है अब मेरे 7 फंदे रह गए वहां तक मैंने इसे बना लिया अब देखिए आगे हम क्या करेंगे जितने भी आप फंदे डालें उसी इसाब से 7 या 8 या 9 आपके फंदे रह सकते हैं अब देखिए हम क्या करेंगे जैसे हमने 3-3 करके फंदे छोड़े थे वैसे ही 3-3 करके फंदे को लेंगे तो ये मैं 3 फंदे ले ले रही हैं अब बीच में गैपिंग जादा आएगी तो देखिए इस फंदे को में बिना बुने ऐसे ही ये देखिए बना नहीं रही हूँ सिर्फ ऐसे ही मैं उतार दे रही हूँ दोनों साइड से इससे बीच में हमारी गैपिंग नहीं आएगी और हमें फंदा उठाना भी नहीं पड़ता है इसलिए मैं ऐसा करती हूँ अब देखे कपड़े को जोड़ लेते हैं यह देखे अब यह सारे फंदों को हमें इसी तरह से बनाना है जैसे 3-3 करके फंदे छोड़े थे वैसे ही 3-3 करके फंदों को लेना भी है बिल्कुल इसी तरह से आप भी करेंगे बीच में मैंने आपको जैसे बताया या तो 7 फंदे या 8 फंदे या फिर 9 फंदे आपके इसी तरह से फंदे रह जाएंगे और आपको फिर क्या करना है तीन दिन करके फंदर को लेने लगना है जैसे मैं ले रही हूँ बिल्कुल बैसे ही यह देखिए अपर आपको ध्यान भी रखना है कि आपने कितने फंदे यहाँ पर छोड़े हैं क्योंकि आगे भी हमें उसका फोड़ा सा यूज करना है तीन फंदे और बना लिए मैंने और उसके साथ इसाथ एक फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार रही हूँ और इस साइड से भी ऐसे ही उतारूंगी बिना बुने बनाऊंगी नहीं साइड से भी और देखिए बागी के फंदे हम ऐसे ही बना लेंगे इसक बग्शने लॉच्चा के अचे पार कि जाए तारी कर अद्फनेया टार्या टो ए्थफा लॉट से वद़ाए लॉवजष के लोग लॉवज इसक्ड़ाएदा लॉग लॉब्गाएरे लॉबाएляются लॉबारे लॉबाएं सब्फर कर लॉबाएं लॉब्गजारे लॉबा तीन फंदी लेके और बना देंगे हैं तीन फंदी लेके, इसज बना लेका प्रॉब का बना देंगे हैं वैसे ही मैं तीन-तीन खंदे लेकर इसे बना भी रही हूँ अब देखें तीन खंदे हमने और ले लिए और इस तरह से ये देखें बंदे लेखें यह देखिए इस तरह से मेरे सारे फंदे में दीरे-दीरे करके ले लूँगी आप भी जितने भी फंदे का बनाना चाहेंगे बिलकुल इसी तरह से आप बनाएंगे कुछ भी नहीं करना है हमको बहुत ही आसान डिजाइन है सिर्फ दिहान रखना है इस चीज का कि हमें 3-3 फंदे इसमें छोडने हैं और वैसे ही 3-3 फंदे लेने भी हैं सिर्फ और सिर्फ आप इस चीज का दिहान रखेंगे तो आपका एक बहुती सुन्दर सा पायदान बनकर तैयार हो जाएगा बस आपको इतना सा ही इसमें ध्यान रखना है और कुछ भी ने सारे फंदे हमें इसी तरह से बनाने हैं जैसे मैं बना रही हूँ आप भी जितने भी फंदे का बनाएंगे तरीका बिलकुल ये ही रहेगा और फिर भी आपको अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं कुछ चीज आपको समझ में नहीं आ रही हो तो इसी तरह से आप पूछ सकते हैं कमेंट में तो मैं आपको बता दूँगी कि किस तरह से बनाना है यह देखिए सारे फंदे मेरे बन गए तिन तिन करके जैसे फंदे छोड़े थे बैसे गी सारे फंदे हमने बना लिए बहुत ही आसानी के साथ सारे फंदे मेरे बन गए है अब देखिए आगे हमें क्या करना है इतना होने के बार में अब आगे क्या करेंगे हम वो देखिया यह देखिए इतना ही मैंने बना लिए अब हमें क्या करना है वो देखिए मैंने आप से कहा था आपको ध्यान रखना है कि आपके end में आकर कितने फंदे बचे हैं तो मेरे 7 फंदे थे तो उन 7 फंदों को अम मैं एक एक करके कम कर दूंगे दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक करेंगे एक फंदा कम हो गया मेरा दो फंदे कम हो गया तीन फंदे कम हो गया ये लेखे चार फंदे कम हो गया ये पाँच फंदे कम हो गया ये 6 फंदे कम हो गए और ये 7 फंदे कम हो गए 7 फंदे मैंने कम कर दिये अब इन फंदों को ऐसे ही बना लेंगे देखे जब आप 7 फंदे कम कर लेंगे उसके बाद फिर आपको क्या करना है वो बताती हूं मैं ये देखे यही से हम क्या करेंगे 7 फंदे कम करने के बाद में जब एक फंदा हमारा कम करने को रह जाएगा वहीं पर हम क्या करेंगे दूसरा कलर हमारा एड़ कर लेंगे तो ये देखे ने दूसरा कलर एड़ कर रही हूं यह आपर आप भी इसी तरह से करें जब आपके फंदे घट जाएं उसके बाद ये देखिए तो ये देखिए हमारा कलर चेंज हो गया है आप है कि सारे फंदे बनाने हैं हमको ये देखिए इस तरह से इस साइड से बनाएंगे सारे फंदे अब देखिए जो साइड फंदे हमने इसमें कम किये हैं वो फंदे फिर से डालेंगे ये देखिए एक दो तीन चार पांच छे साइड जो साइड फंदे हमने कम किये थे ये देखिए इस तरह से वो फिर से डाल लिए अब फंदे डालने के बाद में हम इन फंदों को बना लेंगे एक दो तीन चार पांच छे ये देखिए साथ और बागी के भी जो फंदे हैं उने भी ऐसे ही बना लेंगे कुछ नहीं करना है और उन फंदों को भी ऐसे ही बना लेना है हमें और देखिए फिर से एंड में आकर तीन फंदों को छोड़ देगे जैसे मैंने ये फंदे छोड़े थे बिल्कुल वैसे ही देखिए तीन फंदे फिर छोड़ दिये और यहां से ही हमारी दूसरी कली शुरू हो जाएगी और इसी तरह से इस पायदान को हमें बनाना है यही तरीका रहेगा इस पायदान को बनाने का हमारा तो इस तरह का एक सुंदर सा पायदान हमारा बनकर तयार हो जाएगा इसी तरीके से आप बनाएंगे तो ऐसा ही पाइदान हमारा बनकर तैयार हो जाएगा तो दोस्तों आपको ये पाइदान की डिजन कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करके जिससे ऐसे ही नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे तो आपका धन्यवाब वीडियो को देखने के लिए